मेरे किसान भाईयों, आज हम थ्रीप्स और माइट्स नाम के ऐसे कीडों के बारे में और उन से फस्तों में होने वाले नुक्सान के बारे में बताने जा रहे हैं और उसके उपाय को अपना कर आप ना सिर्फ अपनी फसल की रक्षा कर सकते हैं, बल्कि अनुमान से ज्यादा पैदावार भी प्राप्त कर सकते हैं दोस्तो थ्रीप्स प्रजाती के कीडे और उनके लार्वा हमारे पौधों के तनों और पत्यों को निशाना बनाते हैं। उसका पूरा रस्चूस डालते हैं जिससे पत्यों का विकास रुख जाता है। पत्यां उपर की ओर मुड़ जाती हैं। और यदि आपके पौधों की पत्यां मरी तो समझिये फसल भी बरबाद हुई। क्योंकि पत्या ही तो पौधों के लिए भोजन का काम करती हैं। पौधों से पत्यों के गिर जाने से या बीमार हो जाने से पौधी कमजोर पढ़ने लगते हैं। और ऐसे वक्त पर बहुत तरह के वाइरस भी आपके पौधे होते हैं जिने हम माइट यानि की पतंगा कहते हैं। इनका भी यही कारे हैं। ये तो मिर्च की खेती से लेकर कपास की खेती तक लगभग 200 प्रकार की फस्टों पर हमला करके उन्हें बरबाद कर देते हैं। माइट्स आम तोर पर पत्यों के निचले हिस्से पर ही अपना ठिकाना बनाते हैं और इनकी वज़े से पत्या नीचे की ओर मुर जाती हैं। किसान भायों इन कीडों की वज़े से हमारे पौधों की पत्यों का रंग काला पढ़ने लगता है और हमारे फलों और फूलों को गंभीर बीमारियां अपने जाल में जकरने लगती और मान लीजिए यदि आपने कुछ कीड नाशक दवाओं का छिड़काव करके अपनी फसल को इन कीडों से मुक्भी कर लिया तब भी आप राहत की सांस नहीं ले सकते। क्योंकि जब हमारी फसलों के फलने का दिन आता है यानि जब उसमें फल फूल लगने लगते हैं बदलते मौसम और वातावरण का जिसके वज़े से हमारे पौधों का पूरा विकास नहीं हो पाता। पत्यों में छेद हो जाते हैं पत्यां पीली या काली पड़ जाती हैं देखा जाए तो हमारे फसल को बरबा करने वाले कई तरह के कीडे, पतंगे, मौसम, वातावरण ह लेकिन इन सबसे बचाव का एक ही इलाज है। जी हां किसान भायो, इन सारी समस्याओं से बचाने के लिए माई लाइस्टाइल मारकेटिंग कमपनी आप सब के लिए लेकर आए हैं इंडिया ग्रो ट्रिप माइट ट्रिप माइट जड़ी बूटियों से तयार किया एक ऐसा रसायन जो थ्रीप और पतंगों के उपद्रव के कारण हमारे फसल के नुकसान पर विराम लगाता है और लंबे समय तक फसलों को कीडों से मुक्त रखता है, कीडों के लिए जहर का काम करता है, छिड़काव करते ही ये औशधी अपना असर दिखाना शुरू कर देती है, जिसके वज़े से कीडे लकवा ग्रस्थ होकर मरने लगते हैं और उनके लारवा भी स्थिर हो जाते हैं, देश में तमाम तरह के रसायन उपलब्ध हैं, जिनमें कुछ खूबियों के साथ साथ खामिया भी हैं, लेकिन ट्रिप माइट एक ऐसा असरकारी जांचा पर्खा न और इसका इस्तिमाल करना भी बेहद आसान है, एक लीटर पानी प्रती 2 मिली लीटर या 250 मिली लीटर प्रती एकड के हिसाब से एक पत्तेदार स्प्रे के रूप में कीडों के उपद्रव के शुरुवाती चरणों में स्प्रे शुरू करें और एक पकवाडे अंतराल पर फिर से दोहराएं और अपकी फसल की रक्षा करते हुए पैदावार को बढ़ाएं तो किसान भाईयों आज ही अपनाएं इंजिया ग्रो कंपनी का ट्रिप माइट झाल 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 झाल